हेलो प्यारे प्यारे व्यूज़, तो आज हम बना रहे हैं आलू की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी जो कि शुगर पेशेंट भी खा सकते हैं। आलू की सब्ज़ी अक्सर शुगर पेशेंट नहीं खाते। इस तरह से आप अगर आलू की सब्ज़ी बनाओगे तो शुगर पेशेंट भी खा सकते हैं। तो चलिए आलू की सब्ज़ी को बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने एक कढ़ाई ली है और अब डाला है मैंने कढ़ाई के अंदर दो से तीन चम्मच मस्टर्ड ऑयल, या इसकी जगह आप रिफाइंड ऑयल या कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। आज थोड़ा सा लिया है मैंने जीरा, लहसुन, हरी मिर्च और प्याज, तीनों को मैंने साथ में डाल दिया है। मैंने दो मीडियम साइज़ की हरी मिर्च ली हैं, आठ से दस लहसुन की कलियां और दो मीडियम साइज़ की प्याज ली हैं, डाल दिया है। हल्का सा कलर चेंज होने तक हम इसे पका लेते हैं। प्याज को फ्राई करने में करीब दो से तीन मिनट लग जाएंगे। और दो मैंने खड़ी लाल मिर्ची ली हैं और इसे हल्का सा कलर चेंज होने तक पका लेते हैं। आप देख सकते हैं हल्का सा पिंक कलर होने लगा है, तो मैं आपको एक बार चेक करा देती हूँ, ये देखिए। और थोड़ी देर के लिए पका लेते हैं, करीब एक मिनट के लिए। और अब ले लेते हैं दो कद्दूकस किए हुए मैंने टमाटर लिए हैं। आप इसे मिक्सी जार में पीस के भी डाल सकते हैं या फिर कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। तो मैंने कद्दूकस करके लिए हैं दो टमाटर। अब ले लेते हैं कुछ मसाले। तो करीब दो चम्मच ली है मैंने लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच लिया है, एक छोटा चम्मच लिया है हल्दी, और करीब एक छोटा चम्मच लिया है धनिया पाउडर, दो चुटकी ली है मैंने हींग, और स्वाद के अनुसार नमक। तो करीब मैंने डेढ़ चम्मच नमक ले लिया है, छोटी डेढ़ चम्मच नमक लिया है। तो आप स्वाद के अनुसार नमक लें। मिक्स कर दिया है। आप देख सकते हैं मसाले से ऑयल बिल्कुल अलग हो चुका है। इसी तरह से हिलाते हुए हम पका लेते हैं और करीब दो मिनट के लिए मैं ढक के पका लेती हूँ। इससे जो सब्जी का कलर है वो बहुत ही अच्छा आएगा। आप देख सकते हैं सब्जी का कलर कितना अच्छा आएगा, मसाला का जो कलर है वो कितना अच्छा आया है। और अब इसमें डाल देती हूँ आलू। इस तरह के पीसेस में मैंने आलू कट किए हैं, तो आलू डाल देते हैं। तो करीब मैंने चार सौ ग्राम आलू लिए हैं। मिक्स कर देते हैं और ढक के हम दो से चार मिनट के लिए पका लेते हैं।
और अब मैंने ली है सूखी मेथी, यानी कि मैंने घर पे सुखाई हुई मेथी है ये। तो मैंने ये सूखी मेथी ली है और ये हल्की सी सॉफ्ट हो रही है तो इसीलिए मैंने गैस पे रख दिया है इसे। थोड़ा सा पका लेते हैं। और इस तरह से देखिए, हम इस तरह से इसे मिक्स जो मेथी के पत्ते हैं इन्हें अच्छे से तोड़ लेते हैं। पहले इसे थोड़े से भून लेते हैं ताकि कि जो नमी है वो निकल जाए। गैस का फ्लेम कर देती हूँ ऑफ, क्योंकि मेथी को ज़्यादा पकाएंगे तो कड़वा हो जाएगी। तो इस तरह से जो इसके डंठल हैं हमें उन्हें निकालना है। तो आप देख सकते हैं सॉफ्ट हो चुक सॉफ्ट थी मेथी, अच्छे से मैंने इसे पकाया है देखिए। और इसके जो डंठल हैं वो निकाल लेते हैं, एक प्लेट के अंदर निकाल लेती हूँ। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है इस तरह से। अगर फ्राई पैन में रहती तो ज़्यादा पक जाती, फिर इसका कड़वापन आता। तो देखिए इस तरह के डंठल हैं वो निकाल देते हैं। इसके पत्ते पत्ते हम डालेंगे। आप इस तरह से, ये मैंने घर पे बनाई हुई मेथी है, यानी देसी मेथी घर पे सुखाई हुई है। आप चाहें तो मार्केट वाली कस्तूरी मेथी ले सकते हैं, उससे भी इस तरह से सब्ज़ी बना सकते हैं। और मेथी डाल के इस तरह से सब्ज़ी बनाओगे तो शुगर पेशेंट भी खा सकते हैं इसे। तो ये देखिए जो मेथी में ये डंठल वगैरह थे मैंने बिल्कुल निकाल लिए हैं और ये बिल्कुल बारीक बारीक पत्ते रह गए हैं, हम इन्हें डाल देते हैं। तो आप देख सकते हैं आलू भी अच्छे से मसाले के अंदर पक गए हैं। तो एक बार मिक्स कर देते हैं और हम पहले इसमें मेथी डालेंगे, अच्छे से एक बार मिक्स कर देते हैं और अब इसमें मेथी डाल देते हैं। अगर आपके पास मेथी, मेथी के जो पत्ते हैं ये अच्छे मतलब सॉफ्ट नहीं है या नमी नहीं है तो आप इसे बगैर पकाए भी डाल सकते हो, लेकिन पकाने से बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। तो मेथी को भी डाल दिया है मैंने और दो चम्मच पानी ले लिए है। टमाटर जो कद्दूकस किए थे उसी बर्तन में मैंने डाल दिया है और करीब ये 400 ग्राम पानी ले लिया है, 400 से 500 ग्राम आलू हैं। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा खानी है तो आप थोड़ा सा पानी ज़्यादा ले सकते हैं, अगर कम ग्रेवी खानी है तो थोड़ा सा पानी कम ले सकते हैं। तो हम इसे ढक के पका लेते हैं। तो करीब पाँच से सात मिनट के लिए मैं इसे पका लेती हूँ। तो पाँच से सात मिनट हो चुके हैं, चलिए एक बार देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं पानी काफ़ी कम हो गया है।
देखिए मैं आपको एक बार आलू चेक करा देती हूँ। ये देखिए अच्छे से पक चुके हैं, ये थोड़ा गर्म है तो इसीलिए हाथ लगाने में थोड़ी दिक्कत हो रही है। तो अब कर देते हैं हम गैस के फ्लेम फ्लेम को ऑफ। और इस तरह की एक देखिए हल्की सी ग्रेवी हुई है, इसी तरह की सब्ज़ी चाहिए थी। तो देख लीजिए, परोस लीजिए। तो आप देख सकते हैं देखने में सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है, खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। आप एक बार इस तरह से रेसिपी को बना के ट्राई करके ज़रूर देखना और इसे शुगर पेशेंट भी खा सकते हैं। तो फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप आलू की सब्ज़ी को एंजॉय कीजिए। अगर सब्ज़ी में कुछ कमी वगैरह नज़र आ रही है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो फिर मिलेंगे, बाय बाय।